हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका HOME TUITION चैनल पे। दोस्तों CISF हेड कांस्टेबल स्पेशल हमने बैच बनाया है जो कि 1 सितंबर स्टार्ट होने वाला है और ये उसी बैच की दूसरी क्लास है दोस्तों। तो आज इस क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं सर्ड्स और इंडाइसिस को, यानी घातांक और करणी को। लेकिन, अ, क्लास को स्टार्ट करने से पहले मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर आप इस बैच में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जो नीचे नंबर दिख रहा है 9468164742, इस नंबर पर आप 1 सितंबर से पहले पहले एडमिशन ले सकते हैं। इस नंबर पर आपको पेमेंट करनी है। पेमेंट आप PHONE PAY या गूगल पे से कर सकते हैं और जैसे आप पेमेंट करेंगे उसका स्क्रीनशॉट आप हमें इसी नंबर पर व्हाट्सएप पर सेंड कर देंगे। दोस्तों क्लासेस की ऑलरेडी स्टार्ट हो चुकी हैं। बैच 1 सितंबर से स्टार्ट यानी 1 सितंबर तक आप इसमें एडमिशन ले सकते हो। दोस्तों आराम से क्लास को देखिए, अगर आपको समझ में आता है तो ही आपको एडमिशन लेना है, क्योंकि ये जो बैच है ये CISF head constable targeted batch है दोस्तों, और बहुत जल्दी हम इसमें सिलेबस को कंप्लीट कर देंगे और फिर बाद में आपको डेली MOCK टेस्ट सॉल्व आपको करवा के दिया जाएगा LIVE दोस्तों। ठीक है, तो आप इसमें आ सकते हैं। मात्र 999 रुपये इसकी फीस है, 2 सब्जेक्ट आपको मिल रहे हैं। 999 का जो रुपए है आपके 4 महीने के हैं, 2 सब्जेक्ट पूरा कोर्स आपको मिलेगा, TOPIC WISE PDF मिलेंगी। इसके अलावा हर सप्ताह MOCK टेस्ट आपको मिलेगा, सीआईएसएफ का कंप्लीट MOCK टेस्ट। ठीक है दोस्तों, तो बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पे मिलने वाली हैं, तो आप देर ना करें, क्योंकि 1000 रुपए में 2 सब्जेक्ट आपको 4 महीने के लिए मिल रहे हैं। और सबसे बड़ी बात है कि इस कोर्स की validity 1 साल तक रहेगी, यानी 1 साल तक आपके पास वीडियो रहेंगी व्हाट्सएप ग्रुप में, जब चाहो जितनी बार चाहो वीडियोज को देख सकते हो। जब भी कोई चीज समझ में नहीं आई आप वीडियोज को आकर देख सकते हो और अपने कंसेप्ट को, अपने डाउट्स को दूर कर सकते हो दोस्तों। ठीक है, तो मैं यही कहना चाहूंगा, फटाफट जल्दी से जल्दी एडमिशन लीजिए ताकि बैच को फिर आगे बढ़ाया जा सके। ठीक है दोस्तों, तो आज इस बैच की सेकंड क्लास है, तो यहां पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं सर्ड्स एंड इंडाइसिस, यानी कि घातांक एवं करणी। जैसे मान लीजिए दोस्तों, सबसे पहले तो मैं इतना कहना चाहूंगा कि ये वो टॉपिक है, चाहे आप सीआईएसएफ की तैयारी कर रहे हो, चाहे दिल्ली पुलिस की तैयारी कर रहे हो, एसएससी की तैयारी करो, किसी भी वनडे एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, ये एक ऐसा टॉपिक है, इस टॉपिक से क्वेश्चन बनते ही बनते हैं। किसी भी वनडे एग्जाम में आप जाके देख लीजिए, सर्ड्स और इंडाइसिस का क्वेश्चन आपको मिलेगा ही मिलेगा, चाहे वो बेसिक क्वेश्चन हो चाहे वो एडवांस का क्वेश्चन हो, क्योंकि सर्ड्स और इंडाइसिस दो पार्टों में डिस्कस किया जाता है। एक पार्ट इसका एडवांस का होता है, एक पार्ट हम नंबर सिस्टम में डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे हम नंबर सिस्टम के अकॉर्डिंग ही जो चीजें आती हैं वही हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे दोस्तों। जैसे मान लीजिए दोस्तों, अगर आपसे कहा जाए कि भाई इस प्रकार से लिखा हुआ है two into two into two into two into two, और ये लगातार जा रहा है मान लीजिए 50 बार, तो हम इसको लिख सकते हैं भाई दो है, दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा, ये पचास बार रिपीट हो रहा है। तो इस रिपीटेशन को खत्म करने के लिए हमने क्या कर दिया कि भाई यहां पे दो लिखा और ये जितनी बार रिपीट हो रहा है इसकी उतना ही यहां पे ये पावर चढ़ा दी। आपने इस फॉर्मेट में नंबर देखे होंगे, तो ये जो दो है, ये जो नीचे नंबर होता है इसको हम कहते हैं बेस। ये क्या होता है दोस्तों, आपका आधार होता है, और ये आपकी क्या कहलाती है दोस्तों, पावर कहलाती है, यानी घात कहलाती है। और हम कहते हैं दो की पावर पचास। ठीक है दोस्तों, तो ये क्या है दोस्तों, एक इस इंडाइसिस है, करणी है दोस्तों। जब भी किसी रिपीटेशन को खत्म करने के लिए पावर चढ़ाया जाता है तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले बेस लेते हैं और ऊपर उसकी पावर पर चढ़ा देते हैं। तो ये पूरा मिलकर क्या कहलाता है दोस्तों, इंडाइसिस कहलाता है दोस्तों। ठीक है, अब यहां पे आगे बढ़ने से पहले, सवालों पर जाने से पहले कुछ रूल्स हैं बेसिक, आपको इनको रटना नहीं है, केवल आपको देखना है कि क्या होता है दोस्तों। ठीक है, तो यहां पे कुछ रूल्स हम डिस्कस करेंगे। जैसे सबसे पहला रूल है, जैसे मान लीजिए ए की पावर m है गुणा ए की पावर n है। दूसरा यहां पे है ए की पावर m है डिवाइडेड ए की पावर n है। तीसरा यहां पे रूल बनेगा, जैसे ए की पावर m है गुणा में b की पावर m है। चौथा यहां पे रूल बनेगा ए की पावर m है डिवाइडेड b की पावर n है, सॉरी m है। ठीक है, इसके बाद जो पांचवा रूल बनता है वह आपका बनता है इस प्रकार से, ए की पावर m की होल पावर n। और छठा जो रूल बनता है दोस्तों वो बनता है इस प्रकार से, ए की पावर m और रूट की पावर n दोस्तों। ठीक है, तो ये बेसिक रूल है यहां पे। तो आप जानते हैं जब दो बेस समान मल्टीपल में होते हैं, बेस यहां पे समान है दोस्तों और साइन किसका है, मल्टीपल का। जब बेस समान हो और मल्टीपल में है तो पावर क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। तो हम यहां पे इसको लिख सकते हैं ए की पावर m प्लस में n दोस्तों। जैसे मान लीजिए मैं लिख रहा हूं तीन की पावर पांच गुणा में तीन की पावर दो, तो आप यहां पे देख रहे हैं बेस समान है, पावर अलग अलग है और मल्टीपल है। तो दोस्तों जब मल्टीपल होता है पावर अलग अलग हो चाहे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अगर बेस समान है तो पावर क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। तो तीन की पावर क्या हो जाएगी, सात हो जाएगी। यही चीज हमने यहां पे लिखी है। अच्छा, दूसरा रूल यहां पे है ए की पावर m divided by ए की पावर n, यानी कि जब बेस समान हो और डिवाइड में हो तो पावर क्या हो जाती है, घट जाती है। ठीक है दोस्तों, तो यहां पे क्या आएगा, ए की पावर m माइनस एन दोस्तों। इसमें तीन छोटे छोटे रूल और हैं, जैसे मान लीजिए इस प्रकार से लिखा है भाई ए की पावर पांच और बटे में है ए की पावर तीन।
तो इसको हम लिखेंगे पांच में से तीन घटेगा ना, तो एक की पावर क्या आ जाएगा, दो आ जाएगा। अगर कभी ऐसा हुआ एक की पावर तीन बटे एक की पावर पांच, नीचे वाला बड़ा हो गया, तो ये आएगा दोस्तों वन बटे एक की पावर वन बाई, अ, की पावर माइनस टू। इसको कन्वर्ट करेंगे तो आप इसको आगे कर लेंगे। कई बार ऐसा होगा एक की पावर फाइव बटे एक की पावर फाइव, दोनों ही समान होंगे तो इसका क्या आएगा दोस्तों, एक आएगा। तो ये अलग अलग रूल है, कुछ नहीं है। जो बेसिक चीज है वो यही है, जब बेस समान हो और बीच में डिवाइड का निशान हो तो पावर क्या हो जाती है, घट जाती है। बस इतना याद रखिए आप, ठीक है। अब यहां पे हम देख पा रहे हैं कि ये जो दो सूत्र थे इसमें क्या थे, बेस समान थे, पावर अलग-अलग थी, एक बार मल्टीपल था, एक बार डिवाइड था। यहां पे हम क्या कर रहे हैं, बेस है वो अलग-अलग है, पावर समान है, एक बार मल्टीपल है, एक बार डिवाइड है। तो दोस्तों जब बेस अलग-अलग हो और पावर समान हो तो इसको हम लिख सकते हैं ए इंटू बी की पावर एम दोस्तों, ठीक है, इतना ही करना है। जैसे यहां पे है ए की power m divided by B की पावर एम, यानी बेस है वो डिवाइड में है और अलग-अलग है लेकिन पावर समान है, तो इसको हम लिख पा रहे होंगे ए डिवाइडेड बाई बी की होल पावर एम दोस्तों। कुछ नहीं करना बस। जैसे मान लीजिए मैं लिख रहा हूं, मान लीजिए दो की पावर तीन गुणा में पांच की पावर तीन, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं दो गुणा में पांच की पावर तीन दोस्तों। इसी प्रकार अगर ये डिवाइड में है तो दो की पावर तीन डिवाइडेड बाई पांच की पावर तीन है तो लिख सकते हैं दो डिवाइडेड बाई पांच की पावर तीन, यानी इसको हम लिख सकते हैं दो बटा पांच की पावर तीन दोस्तों। कुछ नहीं है, सिंपल चीज है, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आगे बात करते हैं दोस्तों, यहां पे दे रखा है ए की पावर एम की होल पावर एन। तो आपको पता है जब यहां पे ये पावर है और इसकी होल पावर एन है तो आपस में ये क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती हैं। तो यहां पे आ जाएगा ए की पावर एम इंटू एन दोस्तों, ठीक है। जैसे हम देख रहे हैं कि मान लीजिए दस की पावर दो है कि होल पावर तीन है, तो हम क्या कर सकते हैं, दस की पावर ये आपस में क्या हो जाएंगी, मल्टीप्लाई, तो दस की पावर कितना आ जाएगा, छह आ जाएगा दोस्तों। इसी प्रकार आखिरी जो रूल है, तो आपको यहां पे ध्यान देने वाली बात है कि जैसे मान लीजिए कोई नंबर इस प्रकार से लिखा हुआ है कि भाई रूट के अंदर ए है और इसकी ऑर्डर लिखा हुआ है एन, तो इसका मतलब होता है ए, ये एन है, ये वन बाई एन में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे मान लीजिए मैं लिखता हूं यहां पे सात और ये ऑर्डर तीन है, तो इसका मतलब है सात की पावर वन बाई थ्री, यानी ये जो ऑर्डर होता है ये पावर में अपॉन में चला जाता है, वन बाई थ्री होता है दोस्तों। बात आ रही समझ में? तो जब आप इसको सोल्व करेंगे तो एक की पावर तो एम है ही, ए की पावर एम है कि होल पावर क्या होगी, वन बाई एन, ये क्या होगी, वन बाई एन। अब ये एम गुणा में वन बाई एन क्या होगा, ए की पावर एम बटे एन दोस्तों, यही तो बनेगा। आप गुणा कर रहे हो एम गुणा में वन बाई एन को, तो क्या बनेगा, एम अपॉन एन बनेगा। तो एक किसकी पावर हो जाएगी, एक की पावर एम अपॉन एन हो जाएगा दोस्तों।
और सातवां रूल यहां पे बिल्कुल बेसिक रूल है कि किसी भी संख्या की अगर पावर जीरो है तो उसका मान हमेशा कितना होता है, एक होता है। जैसे मान लीजिए मैं लिख रहा हूं यहां पे कि जैसे मान लीजिए मैंने लिखा सात की पावर जीरो, तो इसका मतलब एक होगा। मैं लिख रहा हूं 101 की पावर जीरो, तो इसका मतलब एक होगा। 27 की पावर जीरो, तो इसका मतलब कितना होगा, एक होगा। यानी किसी भी नंबर की अगर पावर यहां पे जीरो लिखी हुई है तो उसका मतलब क्या होगा, एक होगा। तो दोस्तों ये थे बेसिक रूल जो आपको जानने चाहिए। सबसे पहला रूल है जब बेस समान हो और मल्टीपल हो तो पावर क्या हो जाती है, जुड़ जाती है। वहीं अगर बेस समान है और डिवाइड में हो तो पावर यहां पे घट जाएंगी, इसका विपरीत हो जाएगा। और ये रूल एक जैसे हैं, दोनों में पावर समान है, बेस अलग-अलग है। ए की पावर m गुणा बी की पावर m का मतलब है a इंटू बी की होल पावर m दोस्तों। यानी जब बेस अलग-अलग हो, पावर समान है, तो इसका मतलब ये जो पावर है ये दोनों पर ही है, तो इसको हम दोनों को इकट्ठा करके लिख सकते हैं और होल पावर m हम यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। ठीक यही रूल आपका डिवाइड में लगेगा। ए की पावर m भाग में बी की पावर m है, इसका मतलब ए भाग में बी की होल पावर कितना हो जाएगा, m हो जाएगा। और एक है ए की पावर m की होल पावर n, इसका मतलब होल पावर में नंबर्स पावर क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है, तो ए की पावर m इंटू एन आ जाएगा। यहां पे दे रखा है ए की पावर m का रूट n का ऑर्डर दे रखा है, तो यहां पे ये तो सेम ही लिखा जाएगा। ये क्या हो जाता है, वन बाई पावर में चला जाता है, वन बाई एन हो जाएगा। तो ये आंसर जो यहाँ पे बनेगा ए की पावर m अपॉन एन होगा। और किसी भी नंबर की अगर पावर जीरो है तो इसका मतलब क्या होगा दोस्तों, एक होगा। ठीक है, तो मैं आशा करता हूं ये चीज आपको समझ में आई होगी। आप इसको नोट डाउन कर लेंगे अपनी कॉपी में, वीडियो को पॉज करके, ठीक है, ताकि नोट्स बनाते आप चलिए, ताकि चीजें आपको क्लियर होती रहें। क्योंकि दोस्तों ये काम आने वाली चीजें हैं, टॉपिक में कहीं ना कहीं इनका यूज होगा। ठीक है, तो कोताही नहीं बरतनी है पढ़ने में, कोताही हमेशा बरतनी चाहिए जब आप रिवीजन कर रहे हो, जब आपको कंसेप्ट आता हो और रिवीजन कर रहे हो, तब आप इन सूत्र को नेग्लेक्ट कर सकते हो, नजरअंदाज कर सकते हो। लेकिन जब आप सीख रहे हो मैथ को, शुरुआत कर रहे हो, तो आपको इनको नजरअंदाज बिल्कुल भी नहीं करना है, नहीं तो भारी पड़ जाएगा दोस्तों। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। तो इस टॉपिक में दोस्तों कुल मिलाकर पांच टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, यानी जो हमारे नंबर सिस्टम में जो हिस्सा बनता है वो पांच टाइप के क्वेश्चन बनते हैं। इनको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे, बाकी के जो पार्ट एक्स्ट्रा पार्ट है वो एडवांस में डिस्कस किए जाते हैं। लेकिन हम यहाँ पे केवल सीआईएसएफ दिल्ली पुलिस को टारगेट करते हुए batch लॉन्च कर रहे हैं, तो हम उतना ही पढ़ेंगे जितना इनमें आता है दोस्तों। ठीक है, तो सबसे पहली जो टाइप आती है वो इस प्रकार से आती है। टाइप फर्स्ट यहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं दोस्तों, टाइप ए। और इसमें जो पहला क्वेश्चन बनता है वो इस प्रकार से बनता है, आपको मिलेगा root two into root two into root two into root two और इंटू रूट टू। ये आपसे पूछा गया दोस्तों, ठीक है। और पूछेगा इसका मान क्या होगा दोस्तों। तो यहां पे सबसे पहले मैं यहां पे इसको डिटेल से बताऊंगा, फिर मैं यहां पे डायरेक्ट आपको ट्रिक बताऊंगा दोस्तों। तो यहां पे करते क्या है दोस्तों, यहां पे नंबर है रूट में और इनके बीच में कोई भी सिंबल नहीं है, इसका मतलब ये नंबर किसमें लिखे हुए हैं, मल्टीपल में। किसमें है ये, मल्टीपल में है। जब भी कोई संख्या रूट के अंदर होती है और मल्टीपल में होती है तो आप उसको किसी भी छोर से सोल्व कर सकते हो। यहां से आप लेफ्ट टू राइट सोल्व कर सकते हो, राइट टू लेफ्ट सोल्व कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन दोस्तों अगर यही नंबर ऐसे होते, मान लीजिए रूट टू प्लस में रूट टू प्लस में रूट टू प्लस में रूट टू, यानी यहां पे अगर मल्टीपल के अलावा कोई भी सिंबल होता तो उसको हमेशा आखिरी छोर से सोल्व किया जाता है, शुरुआत से सोल्व किया जाता है दोस्तों। लेकिन यहां पे क्या है, मल्टीपल है तो मल्टीपल में आप कहीं से भी सोल्व कर सकते हो। जैसे मान लीजिए मैं आपको कहना चाहूं पांच गुणा में चार गुणा में दो, ये लिखा हुआ है, तो आप इसको अगर लेफ्ट टू राइट सोल्व करोगे तब भी चालीस आएगा, अगर आप राइट टू लेफ्ट सोल्व करोगे तो दो चौके आठ पंजे चालीस तब भी चालीस आएगा। यानी मल्टीपल में आप लेफ्ट टू राइट सोल्व करो या left right to left solve करो, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है दोस्तों, ठीक है। दूसरा, मैंने अभी अभी आपको बताया कि किसी भी नंबर की मान लीजिए ए लिखा हुआ है और उसकी पावर यहां पे इस प्रकार से लिखा हुआ है, तो इसका मतलब होता है ए की पावर वन बाई टू दोस्तों। बात आ रही समझ में? तो हम इसको सोल्व करते हैं। तो यहां पे क्या है दोस्तों, दो लिखा हुआ है। अब दो लिखा हुआ है तो दो के ऊपर कितना रूट चढ़ा हुआ है, एक। तो एक रूट का मतलब क्या होगा दोस्तों, वन बाई टू। तो हम लिख सकते हैं दो की पावर वन बाई टू दोस्तों, बीच में किसका निशान, मल्टीपल का। अब ये दो लेते हैं, ये दो लिया दोस्तों। अब इसके ऊपर देखिए कितने रूट है, एक तो ये खुद का है और एक ये दूसरा है, एक ये खुद का है, एक ये दूसरे का है। तो ये क्या हो जाएगा दोस्तों, एक बटा दो गुणा एक बटा दो होगा। भाई एक रूट का मतलब होता है वन बाई टू, यहां पे है एक और दो, तो दो रूट का मतलब one by two into one by two, तो कितना आएगा दोस्तों, वन बाई फोर दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अब इस पे आते हैं। तो ये दो लिया दोस्तों, अब कितना हो जाएगा, एक वन बाई टू और हो जाएगा इसमें, तो कितना आएगा वन बाई एट गुणा में फिर अगला दो लेते हैं, यहां पे कितने आएंगे दोस्तों, एक दो तीन चार, तो एक बटे दो और जोड़ दीजिए, कितना आएगा दोस्तों, वन बाई सिक्सटीन दोस्तों। अब आगे सोल्व करेंगे दोस्तों इसको, तो हम इस दो को लेंगे, तो ये दो लिया दोस्तों, इसकी पावर कितनी होगी, एक दो तीन चार पांच, तो एक वन बाई टू और ऐड कर देंगे, तो ये कितना आएगा दोस्तों, वन बाई थर्टी टू दोस्तों। बात आ रही समझ में? इतनी बात आपको क्लियर होनी चाहिए दोस्तों। अब देखिए सभी का बेस समान है, पावर अलग अलग है और मल्टीपल में है, तो अगर संख्याएं मल्टीपल में है और अगर बेस समान है तो पावर क्या हो जाती है, जुड़ जाती हैं। तो आपको करना क्या है, दो की पावर वन बाई टू प्लस में वन बाई फोर प्लस में वन बाई एट प्लस में वन बाई सिक्सटीन प्लस में वन बाई थर्टी टू। जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आएगा दो की power thirty one by thirty two, यही सवाल का आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, क्या होगा, टू की पावर यहां पे थर्टी टू ऊपर एक कम आ जाएगा दोस्तों, ये इस सवाल का आंसर बन रहा होगा। अच्छा दोस्तों, एक और तरीका मैं आपको बताता हूं इसको कैसे, यहां पे लॉजिक अगर आपको इस समझ में नहीं आया तो एक बार फिर देखिए। इस बार हम इसको अंदर से सोल्व करेंगे, थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं आपको कंसेप्ट दे रहा हूं यहां पे। सबसे पहले आप इसको सोल्व कीजिए, तो इसको सोल्व करेंगे तो क्या बनेगा, दो की पावर वन बाई टू। अब ये दो है, अब इसको सोल्व करते हैं, इसको मैं यहां लिख देता हूं, ये दो तो है ही, और इस दो को सोल्व करेंगे तो दो की पावर वन बाई टू आ जाएगा दोस्तों। आएगा कि नहीं आएगा? अब देखिए दोस्तों, बेस समान है तो पावर क्या हो जाएंगी, जुड़ जाएंगी। यहां पे दो की पावर एक है, यहां पे दो की पावर वन बाई टू है, तो ये पूरा मिलकर कितना हो जाएगा, दो एक कम दो और एक तीन, यानी दो की पावर तीन बटा दो हो जाएगा। यानी यहां तक जब आप सोल्व कर रहे हैं तो आएगा दो की पावर तीन बटा दो दोस्तों, ये आपने सोल्व कर दिया। अब इस पे आते हैं, ये आएगा दो गुणा में दो की पावर तीन बटा दो दोस्तों, फिर से बेस समान है, पावर क्या होंगी, जुड़ेंगी, तो दो एक कम दो तीन पांच, तो कितना आएगा दोस्तों, दो की पावर पांच बटा दो दोस्तों। ठीक है, अच्छा इसका एक और मल्टीपल भी आएगा, तो ये गुणा में एक बटा दो और करेंगे, ठीक है, तो तीन, अ, दो दूनी चार, सात बटा दो आएगा। इस प्रकार से आप इसको सोल्व करेंगे, फिर आप इसको सोल्व करेंगे, ठीक है, यानी अंदर से एक एक को ओपन करते चलेंगे तो इस प्रकार से आगे बढ़ते चले जाएंगे दोस्तों। ठीक है, तो आखिरी में आपका जो आंसर आएगा वो दो की पावर, जब आप इसको सोल्व कर रहे होंगे तो आएगा दो की पावर इकतीस बटे बत्तीस, जब सोल्व करेंगे तो आंसर तो सेम ही रहेगा। आप चाहे बाहर से सोल्व कर लो, चाहे आप अंदर से सोल्व करो, ये ध्यान रखना है कि यहां पे जब ये मल्टीपल में है तभी हम ऐसा कर पा रहे हैं, या तो बाहर से सोल्व कर रहे हैं या फिर अंदर से सोल्व कर रहे हैं। मल्टीपल के अलावा अगर कोई भी सिंबल होगा तो यहां पे ये ट्रिक काम नहीं करेगी दोस्तों। ठीक है, ये कंसेप्ट मैंने आपको दिया है।
अब डायरेक्ट कैसे करेंगे दोस्तों, तो डायरेक्ट देखिए कैसे करेंगे। यहां पे एक रूट का मतलब होता है दोस्तों टू, इस एक रूट का मतलब क्या है, टू है। तो दो गुणा में चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस। तो हम लिख देंगे दो की पावर बत्तीस और ऊपर एक कम करके लिख देंगे। जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाए, एक और सवाल हम लेना चाहें, आपसे पूछा गया तीन इंटू तीन, रूट के अंदर है ये तीन रूट थ्री, इसका आपसे सॉल्यूशन पूछा गया तो आप क्या करेंगे, तीन लिखेंगे। अब ये दो गुणा में चार दूनी आठ दूनी सोलह, तो बटे तो क्या आएगा दोस्तों सोलह, और ऊपर एक कम आ जाएगा दोस्तों। बात आ रही है समझ में? तो आ जाएगा तीन की पावर पंद्रह बटे सोलह। जैसे मान लीजिए एक और सवाल हम लेते हैं, जैसे मान लीजिए आपसे पूछा गया eleven into eleven into eleven into eleven into eleven दोस्तों इलेवन, ये आपसे पूछा गया। तो इसको कैसे सोल्व करेंगे दोस्तों, सबसे पहले इलेवन लिखेंगे। अब ये दो, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, तो एक क्या आएगा दोस्तों ग्यारह की पावर बत्तीस और ऊपर क्या जाएगा एक कम करके लिख देंगे, और यही इसका क्या आएगा सॉल्यूशन आएगा दोस्तों। बात आ रही समझ में? जैसे मान लीजिए आपको यहां पे मिलता है, चौथा नंबर सवाल लेते हैं, जैसे आपको इस प्रकार से दे दिया जाए कि seven into seven into seven into seven और इंटू ये इन्फिनिटी तक जा रहा है मान लीजिए, या इन्फिनिटी तक ना करके इसको हम कर सकते हैं एम टाइम। कितना करते हैं दोस्तों, एम टाइम्स। तो देखिए दोस्तों, अगर दो की पावर एक लिखा हुआ है, या ये कहें कि एक बार आपने देखो इस प्रकार लिखा दो गुणा में दो, यानी दो को दो बार गुणा किया तो इसका मतलब क्या है दो की पावर दो। जब आपने दो को तीन बार मल्टीप्लाई किया तो क्या आएगा दोस्तों दो की पावर तीन। जब आप दो को चार बार गुणा कर रहे हैं तो इसका मतलब दो की पावर कितना दोस्तों चार। जब आप दो को पचास बार गुणा कर रहे हैं, ठीक है, इसी प्रकार पचास बार गुणा कर रहे हैं तो इसका मतलब दो की पावर है पचास दोस्तों। अब यहां पे क्या हो रहा है दोस्तों, यहां पे सात है, सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात गुणा सात, और ये चलता जा रहा है कहां तक, एम टाइम तक। तो देखिए दोस्तों ध्यान से, इस सवाल को अगर ध्यान से देखें तो यहां पे ये दो की पावर चार ही तो है, ये नीचे वाला जो सोलह है ये क्या है दो, इसका मतलब दो गुणा में दो गुणा में दो गुणा में दो, ऐसे तो क्या हमने दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, यानी दो की पावर चार, ये क्या था दो की पावर चार। तो इसका जो आंसर आएगा ये आएगा सात, और यहां पे पावर क्या आएगा दोस्तों एम आएगा।
और ऊपर क्या आएगा, यानी टू की पावर एम आएगा। बात आ रही समझ में? यहां लिख देता हूं इसको मैं, टू की पावर कैसे लिख रहे हैं इसको, इसको लिख रहे होंगे सात की पावर दो की पावर m आएगा और ऊपर m माइनस एन आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा यहां पे क्लियर नहीं हो पा रहा है, मैं थोड़ा सा यहां लिख देता हूं क्योंकि पता नहीं दिख भी रहा है कि नहीं दिख रहा। यहां पे लिख रहे होंगे सात, सात तो आएगा ही। अब सात का आंसर क्या बनेगा दोस्तों, तो नीचे आएगा टू की पावर m और ऊपर जितनी आपने पावर यहां पे लगाई उससे क्या आएगा, एक कम आएगा दोस्तों। ठीक है, जैसे मान लीजिए एक और सवाल लेते हैं, जैसे आपसे दिया गया कि भी five into five, sorry root के अंदर है ये, फाइव इंटू रूट फाइव और ये जा रहा है आपका एन टाइम्स तक। कहां तक जा रहा है दोस्तों, एन टाइम्स तक। तो इसका आंसर क्या बनेगा दोस्तों, फाइव। अब यहां पे नीचे क्या लिख रहे हैं, टू की पावर एन और ऊपर टू एन माइनस वन दोस्तों, यही इसका सॉल्यूशन बन रहा होगा। नहीं समझ में आ रहा, देखिए दोस्तों ध्यान से देखेंगे। जैसे मान लीजिए मैं लिख रहा हूं यहां पे, जैसे मान लीजिए मैं लिख रहा हूं उन्नीस, फिर रूट में उन्नीस है, फिर रूट में उन्नीस है, फिर रूट में उन्नीस है। तो आप इसका आंसर क्या दे रहे हो, उन्नीस। फिर आप लिख रहे हो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह। तो नीचे क्या रहा है, क्या ये चार बार रिपीट नहीं हुआ है, तो नीचे क्या लिख रहे हैं, दो की पावर चार ऊपर दो की पावर चार माइनस एक, यही तो लिख रहे हैं। तो इसका सॉल्यूशन क्या बनेगा, उन्नीस की पावर नीचे आएगा सोलह और ऊपर आएगा पंद्रह, यही तो आप लिखोगे फाइनल आंसर। तो जो कंसेप्ट है वो ये है कि यहां पे मान लीजिए m टाइम दिया हुआ है तो नीचे आ जाएगा सात की पावर, नीचे आएगा यहां पे टू की पावर m और ऊपर जितना आपने नीचे लिखा उससे एक कम करके यहां पे लिख दिया जाएगा दोस्तों। ठीक है, आशा करता हूं चीज आपको समझ में आई होगी। आइए दोस्तों, अभी जो हमने पढ़ा है उसके बारे में थोड़े से उससे टाइप के रिलेटेड कुछ सवाल देखते हैं ताकि कंसेप्ट कोर क्लियर किया जाए। तो यहाँ पे पहला सवाल है सेवनटीन इंटू सेवनटीन इंटू सेवनटीन, ये चार बार लिखा हुआ है। ध्यान रखेंगे यहाँ पे लिमिटेड टाइम में है और मल्टीपल में है। तो आपको करना क्या है, सीधा सेवनटीन लिखना है, two into two into two into two, कितना आएगा दोस्तों, सिक्सटीन आएगा। और नीचे जितना आप लिख रहे हैं उससे एक कम कर कर आप लिख देंगे, यही सवाल का आंसर हो जाएगा। जैसे यहां पे लिखा हुआ उनतीस है लगातार, तो उनतीस लिखेंगे दोस्तों। अब ये कितनी बार है, एक दो तीन चार पांच, यानी दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा में दो, तो कितना आएगा दोस्तों, बत्तीस आएगा। तो दो की पावर नीचे आएगा बत्तीस, ऊपर कितना जाएगा एक कम, यही सवाल का आंसर हो जाएगा। जैसे यहां पे देखें तो ये पांच लिखा हुआ है तीन बार, तो दो दूनी चार, चार दूनी आठ, तो पांच के पावर सात बटे आठ ही सवाल का क्या होगा, आंसर होगा। यानी नीचे आपका आठ आएगा और ऊपर आठ से एक कम आ जाएगा दोस्तों। यही इसका डायरेक्ट तरीका है, डायरेक्ट आप चुटकियों में इस सवाल को सोल्व कर रहे होंगे। यहां पे जैसे सात है तो सात तो लिखेंगे लिखेंगे कितने बार है, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, बत्तीस दूनी चौसठ, तो नीचे आएगा 64, ऊपर क्या लिखेंगे, एक कम लिखेंगे, और यही सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। एक नंबर जो आपको यहाँ पे मिलेगा वो फोकट का मिलेगा, बिल्कुल मुफ्त का, अगर इस प्रकार का सवाल आता है दोस्तों। तो इसी के साथ हमारी टाइप फर्स्ट यहाँ पे कंप्लीट होती है। अब आगे बढ़ते हैं टाइप बी की ओर दोस्तों। आप इनको साथ के साथ नोट करते चलेंगे अपने कॉपी में नोट्स बनाते हुए, ताकि जब आप खुद से प्रैक्टिस करो तो कोई सवाल अगर समझ में ना आए तो आपको वापस वीडियो पर नहीं आना है, अपने जो नोट्स बना रखे हैं उनसे ही हेल्प लेनी है, क्योंकि खुद के बनाए हुए नोट्स से जब आप पढ़ोगे तो आपको ज़्यादा बेटर चीज़ें समझ में आएंगी और आप कंक्लूजन ज़्यादा बेटर निकाल पाओगे। अगली जो यहाँ पे टाइप आती है दोस्तों, टाइप बी, उसमें क्या होता है, इन्फिनिटी तक चीजें जाती हैं। जैसे यहाँ पे टाइप की बात करें तो पहली जो टाइप है वो इस प्रकार से पूछी जाती है, आपको मिलेगा x plus में x plus में x plus में ये जाएगा दोस्तों इन्फिनिटी तक। इसी में दूसरी टाइप यहां पे पूछी जाती है दोस्तों, केवल सिंबल चेंज होगा, x minus under root x minus under root x minus under root x minus और ये जाएगा दोस्तों इन्फिनिटी तक। ठीक है, इसी में जो तीसरी टाइप बनती है तो वो बनती है मल्टीपल की, x गुणा में अंडर रूट एक्स गुणा में अंडर रूट एक्स गुणा में अंडर रूट एक्स गुणा में, और ये जाएगी दोस्तों कहां तक, इन्फिनिटी तक। अभी हमने जो मल्टीपल का देखा वो लिमिटेड टाइम के लिए देखा था, अब यहां पे इन्फिनिटी तक है, अनंत तक है दोस्तों। ठीक है, इसी में फोर जो टाइप पूछी जाती है वो आती है, जो एक बार तो हमने देखा यहाँ पे प्लस का सिंबल आ रहा है हर में, एक बार माइनस का रहा है, और ये इसकी अगली टाइप है। इसमें क्या आएगा, एक बार x प्लस में, फिर आएगा x माइनस, फिर आएगा x प्लस, फिर रूट में आएगा x माइनस, और यही चीज आपकी इन्फिनिटी तक चलती जाएगी दोस्तों। और इसी में जो पांचवी टाइप आती है वो भी सेम है, केवल माइनस पहले मिलेगा, x माइनस, फिर रूट के अंदर x मिलेगा प्लस, फिर रूट के अंदर x मिलेगा माइनस, फिर रूट के अंदर x मिलेगा प्लस, और ये जाएगा दोस्तों इन्फिनिटी तक। बात आ रही समझ में? यहां पे एक बार प्लस है पहले, यहां पे पहले क्या है, माइनस है दोस्तों। तो देखिए अब इसको हम कैसे सोल्व करेंगे, तो इसको हम सोल्व करने के लिए कुछ एग्जाम्पल का सहारा लेंगे। एग्जाम्पल से आपको चीजें समझ में आएंगी। जैसे यहां पे दे रखा है, ठीक है, तो यहां पे मान लीजिए पहला सवाल हम ले लेते हैं, सात, या हम ले लेते हैं यहां पे ट्वेंटी प्लस में रूट ट्वेंटी प्लस में रूट ट्वेंटी प्लस में और कहां तक दोस्तों, इन्फिनिटी तक। दूसरा सवाल हम यहां पे लेंगे, इसी को twenty minus root twenty minus root twenty minus root twenty minus कहां तक दोस्तों, इन्फिनिटी तक। और इसी में तीसरा हम लेंगे दोस्तों twenty into root twenty into root twenty into root twenty, और ये जा रहा है कहां तक दोस्तों, इन्फिनिटी तक। ठीक है, तो हम इनको अलग-अलग तरीके से डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इस प्रकार के सवालों में क्या करते हैं, आपने छठी, चौथी जो हमारी छोटी कक्षाएं थी उनमें आपने डिस्कस किया होगा इस प्रकार के सवाल जो क्वाड्रिक इक्वेशन होती हैं, द्विघात समीकरण होती है, उनमें ये टॉपिक आपको इस प्रकार के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं दोस्तों। तो हम क्या करते हैं, इस पूरे की वैल्यू जितना आपको यहां पे लिखा हुआ दिख रहा है इसकी वैल्यू मान लेते हैं कितना दोस्तों, x मान लेते हैं। क्या मान लिया दोस्तों, x मान लिया। अब ये एक्चुअल में x है क्या दोस्तों, x आपको पता है ये रूट ट्वेंटी है, प्लस में फिर रूट ट्वेंटी है, फिर प्लस में रूट ट्वेंटी है, ये सारा ही क्या है दोस्तों, x है। लेकिन दोस्तों आपको ध्यान रखना है यहां पे, जब आप इस सवाल को सोल्व करेंगे तो आपको चेक करना है कि रिपीटेशन कहां से स्टार्ट हो रहा है, रिपीटेशन है वो कहां से स्टार्ट हो रहा है। तो आप देख रहे हैं ये रूट ट्वेंटी तो है ही, रिपीटेशन कहां से स्टार्ट हुआ है, रिपीटेशन यहां से स्टार्ट हुआ है। तो यही क्या है दोस्तों, आपका x है। बात आ रही समझ में, जहां से रिपीटेशन स्टार्ट हुआ है वही आपका क्या है, x है दोस्तों। तो जब आप इसको सोल्व करेंगे तो ये क्या आएगा दोस्तों, रूट ट्वेंटी प्लस में, अब ये सारा क्या है दोस्तों, x है, और ये बराबर किसके दोस्तों, x के। बात आ रही समझ में, भाई रूट ट्वेंटी था, जहां से रिपीटेशन स्टार्ट हुआ है वही x है, तो एक बीस तो आएगा दोस्तों, यहां से रिपीटेशन स्टार्ट है तो यही क्या है दोस्तों, x है। तो आएगा रूट ट्वेंटी प्लस में x बराबर किसके है, x के। अब आप इसको सोल्व करना है, तो सोल्व करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले हम ये स्क्वायर हटाएंगे। तो स्क्वायर रूट जो हटाएंगे तो क्या करना पड़ेगा आपको, यहाँ पे स्क्वायर करना पड़ेगा। क्या करेंगे दोस्तों, स्क्वायर करेंगे, वर्ग करना पड़ेगा। तो वर्ग करेंगे तो ये आपका ये तो हट जाएगा, तो ये क्या आएगा ट्वेंटी प्लस में x बराबर x की स्क्वायर दोस्तों। फर्दर जब आप इसको सोल्व करेंगे तो आएगा x square minus x minus twenty बराबर जीरो।
अब ये क्या बन चुकी है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन चुकी है, द्विघात समीकरण बन चुकी है। अब इसको आपको सोल्व करना है तो इस x के ऐसे आपको फैक्टर करने हैं जिनका गुणा करें तो 20 आए माइनस का और जोड़ें तो माइनस का x आए। तो आप कहेंगे सर एक फैक्टर बनेगा 5 और दूसरा बनेगा 4। माइनस का 5 और प्लस का 4 लेंगे तो पांच चौक बीस, माइनस का 20 आएगा, और माइनस के पांच एक्स में से प्लस का चार एक्स घटाएंगे तो क्या आएगा, माइनस का एक्स बनेगा। यानी जब आप इसको सोल्व करेंगे तो इसकी जो वैल्यू आएगी, एक आएगी 5 और दूसरा आएगी माइनस का 4। एक आएगी 5 पॉजिटिव और दूसरा आएगा माइनस की 4। जब भी कोई रूट के अंदर वैल्यू होती है तो वहां पे नेगेटिव आंसर नहीं आता है, तो आपका आंसर क्या आएगा दोस्तों, एक्स आएगा। और यही सवाल का क्या है, डिटेल सॉल्यूशन है। बात आ रही समझ में? ये क्या है दोस्तों, इसका डिटेल सॉल्यूशन है। ठीक है, तो यहां पे x का मान कितना जाएगा, 5 आ जाएगा। पहले मैं आपको कंसेप्ट दे रहा हूं, फिर मैं आपको डायरेक्ट ट्रिक बताऊंगा कैसे करेंगे। जैसे अगला सवाल है तो इसको मैं फिर से समझाना चाहूंगा। यहां पे इसको हम रख लेते हैं किसके बराबर दोस्तों, x के बराबर। अब आप देखिए रिपीटेशन कहां से हो रहा है, तो ये root twenty minus root twenty, यहीं से तो रिपीटेशन स्टार्ट हो रहा है दोस्तों, तो यही आपका क्या है, x है। तो रख देंगे रूट ट्वेंटी माइनस ये क्या है दोस्तों, x बराबर है किसके, x के। अब इसको सोल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ये रूट आपको हटाना पड़ेगा। तो हटाने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, वर्ग करेंगे। वर्ग करेंगे तो ये रूट तो हट जाएगा, ट्वेंटी माइनस एक्स बराबर एक्स स्क्वायर हो जाएगा। जब आप इसको आगे बढ़ाएंगे तो आएगा दोस्तों एक्स स्क्वायर प्लस में एक्स माइनस ट्वेंटी बराबर जीरो। ठीक है, अब इस बार क्या हुआ कि इस 20 के ऐसे फैक्टर कीजिए जिनको गुणा करें तो माइनस का 20 आए और जिनको जोड़ें तो प्लस का एक्स आए। तो आप कहेंगे सर इस बार 5 है ये प्लस का ले लो और 4 है ये माइनस का ले लो, तो पांच सौ के बीस माइनस का 20 आएगा और 5 में से 4 घटाएंगे तो प्लस का एक्स आएगा। ये हम छोटी कक्षा में पढ़ चुके हैं, ज्यादा डिटेल में नहीं बताऊंगा। तो इसकी जो वैल्यू आएगी, एक तो आएगी माइनस का 5 और एक आएगी 4। तो माइनस की वैल्यू तो हम लेते नहीं है रूट में, तो आंसर क्या आएगा दोस्तों, 4 आएगा। तो x बराबर कितना आएगा, 4 आएगा। बात आ रही समझ में? तो x बराबर क्या आएगा, 4 आएगा दोस्तों। एक बार मैं यहां पे सोल्व करता हूं हमारे तीसरे सवाल को, ताकि तीनों ही चीजें हम एक साथ देख लें। जैसे हमारा तीसरा जो सवाल था इसमें वो था root twenty into root twenty into root twenty into और ये था इन्फिनिटी तक। तो इसको मान लेते हैं किसके बराबर दोस्तों, x के बराबर हम मान लेते हैं। ठीक है, अब देखिए दोस्तों सेम प्रोसेस करेंगे तो ये क्या है आपका x है, जहां से रिपीटेशन स्टार्ट हो रहा है वही आपका क्या है, x है दोस्तों। ठीक है, तो हम सोल्व करेंगे तो ये आएगा ट्वेंटी इंटू एक्स बराबर एक्स, यही तो आएगा। अब सेम प्रोसेस क्या करना पड़ेगा, वर्ग करना पड़ेगा। वर्ग करेंगे तो दोस्तों ये रूट तो हट जाएगा, 20 गुणा में x बराबर x की स्क्वायर आएगी और x से x को काटेंगे तो x की वैल्यू कितना आएगी, 20। तो यहां पे x आंसर क्या आएगा, 20 आएगा। तो यहां पे हम देख पा रहे हैं क्वाड्रेटिक इक्वेशन से इसको सोल्व किया तो यहां पे आंसर आया 5, यहां पे आंसर आया 4, यहां पे आया है 20। अब ध्यान से देखेंगे, यहां पे भी हमने 20 लिया और यहां पे भी हमने 20 लिया। हमने 20 के ऐसे फैक्टर किए जिनके बीच में एक का अंतर था। बात आ रही समझ में? वैसे तो 20 के फैक्टर 10 गुणा में 2 भी बन जाएगा, 10 दुआ 20 होता है, लेकिन 10 और 2 में अंतर 8 का होता है। हमें चाहिए ऐसे फैक्टर जिनके बीच में एक का अंतर हो। तो 20 के ऐसे फैक्टर जिनमें एक का अंतर हो तो 5 और 4 बनेगा। यहां पे प्लस का निशान था, देखो फैक्टर क्या बनेगा 20 के, 5 और 4 बनेंगे। अब यहां पे प्लस का निशान था तो बड़ा नंबर आंसर आ रहा था, यहां पे माइनस का निशान था तो यहां पे छोटा नंबर आपका आंसर आ रहा है, छोटा फैक्टर आंसर आ रहा है। और यहां पे मल्टीपल है अनंत तक, तो जो वैल्यू अंदर लिखी हुई है वही आपका क्या हो जाएगी, आंसर हो जाएगी। दोस्तों बात आ रही समझ में? जरा देखते हैं, अभी इसको देखते हैं कि आपको समझ में आया कि नहीं आया। फिर ऐसे सवाल भी देखेंगे जिनके फैक्टर नहीं बनेंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए मान लीजिए यहां पे सवाल लेते हैं, एक सवाल लेते हैं, मान लीजिए लिखा हुआ है 72 प्लस में 72 प्लस में 72 प्लस में जा रहा है अनंत तक। दोस्तों एक सवाल और लेते हैं, मान लीजिए लिखा हुआ है 110 माइनस रूट के अंदर 110 माइनस रूट 110 और ये जा रहा है इन्फिनिटी तक। एक और सवाल लेते हैं, मान लीजिए यहां पे लिखा हुआ है 42 प्लस में 42 प्लस में 42 प्लस में जा रहा है अनंत तक। और एक और सवाल लेते हैं चौथा, मान लीजिए लिखा हुआ है 30 minus root thirty minus root thirty minus root thirty और ये जा रहा है दोस्तों अनंत तक। अब इनका आपसे सॉल्यूशन पूछा जाए तो आपको करना क्या है, बेहतर के ऐसे फैक्टर कीजिए जिनके बीच में एक का अंतर हो, एक से ज्यादा का अंतर नहीं चलेगा। बेहतर के 72 के ऐसे फैक्टर कीजिए जिनके बीच में एक का अंतर हो। तो आप कहेंगे सर इनके अंतर बनेंगे 9 गुणा में 8 बराबर कितना होता है, बेहतर होता है, नौ अंटे बेहतर होता है।
तो यहाँ पे फैक्टर क्या बना दोस्तों, एक 9 बनेगा और एक 8 बनेगा। ऐसे फैक्टर करने हैं जिनके बीच में एक का अंतर हो, तो फैक्टर बनेंगे 9 और 8। अब दोस्तों यहाँ पे प्लस का निशान है, तो जब निशान प्लस का हो तो हमेशा ग्रेटर वैल्यू आंसर होगी, तो इसका आंसर आ जाएगा 9। ठीक है, अब यहां पे देखिए 110 के ऐसे फैक्टर कीजिए जिनके बीच में एक का अंतर हो, तो आप कहेंगे सर 11 ढाई 110, तो 11 गुणा में 10 बनेगा। तो यहां पे माइनस का निशान है तो जो, जो छोटा फैक्टर है वही आपका आंसर हो जाएगा। तो इस सवाल का आंसर क्या होगा, 10 होगा। जैसे यहां पे रखा है 42, तो 42 के फैक्टर करें, 7 गुणा में 6 बराबर कितना होता है 42। 7 और 6 42 के ऐसे फैक्टर हैं जिनके बीच में एक का अंतर है, एक का ही अंतर लाना चाहिए, ऐसे फैक्टर ढूंढिए जिनके बीच में एक का अंतर है। अब यहां पे प्लस का निशान है तो बड़े वाला फैक्टर आपका आंसर हो जाएगा। यहां पे देखिए 30 है तो 30 के फैक्टर बनेंगे 6 गुणा में 5, क्योंकि यहां पे माइनस का निशान है तो आंसर क्या जाएगा, छोटे वाला फैक्टर 5 इस सवाल का आंसर आ जाएगा दोस्तों। बात आ रही समझ में? तो ये चीज आपको क्लियर हुई, ये चीज आपको क्लियर होनी चाहिए दोस्तों। ठीक है, अब देखिए, अब ऐसे सवाल लेते हैं जिनके मान लीजिए आप कहेंगे सर ऐसे भी सवाल होंगे, ऐसी भी संख्याएं होंगी जिनके ऐसे फैक्टर करना संभव नहीं है, जिनके बीच में एक का अंतर हो, तो उनको कैसे सोल्व करेंगे। जैसे मान लीजिए यहां पे सवाल आपको दिया जाए, सवाल आपको दिया गया रूट सेवन प्लस में रूट सेवन प्लस में रूट सेवन प्लस में जा रहा है इन्फिनिटी तक। एक और सवाल लेते हैं, मान लीजिए आपको दिया गया thirteen minus root thirteen minus root thirteen minus ये जा रहा है इन्फिनिटी तक। एक और सवाल लेते हैं, मान लीजिए आपको दिया गया इलेवन प्लस में रूट इलेवन प्लस में रूट इलेवन प्लस में रूट इलेवन प्लस में जा रहा है इन्फिनिटी तक। एक और सवाल लेते हैं, मान लीजिए आपको दिया गया root nineteen minus root nineteen minus root nineteen minus root nineteen और जा रहा है दोस्तों इन्फिनिटी तक। इसको कैसे सोल्व करेंगे? तो देखिए आप इनको जानते हैं, जब लॉजिक से हम इनको सोल्व करेंगे तो क्वाड्रिक इक्वेशन आपकी बनकर निकल के आती है। जैसे हमने अभी डिटेल में आपको बताया तो क्वाड्रिक इक्वेशन बनेगी एक्स स्क्वायर माइनस एक्स और यहाँ पे 19 आ रहा होगा, ठीक है, या यहाँ पे 7 है तो 7 आ रहा होगा। अब 7 के ऐसे फैक्टर्स पॉसिबल नहीं है जिनके बीच में एक का अंतर हो, राइट भाई 7 के ऐसे फैक्टर नहीं कर सकते जिनके बीच में एक का अंतर हो, ये बहुत ही मुश्किल काम है। डायरेक्टली सामान्य तौर पर हम इनके फैक्टर नहीं बना सकते।
तो अगर फैक्टर नहीं बनते हैं दोस्तों तो हम इन सवालों को सोल्व करेंगे श्रीधराचार्य फॉर्मूले से। श्रीधराचार्य फॉर्मूला वही है जो हमने छोटी क्लासेस में पढ़ लिया है ऑलरेडी। जब क्वाड्रेटिक इक्वेशन में जब फैक्टर नहीं बनते हैं तो हम श्रीधराचार्य फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं। तो यहां पे श्रीधराचार्य का फॉर्मूला क्या है दोस्तों, जब यहां पे फैक्टर नहीं बनेंगे, अगर फैक्टर बनते हैं तो भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन अगर फैक्टर बनते हैं तो डायरेक्ट करना है। लेकिन ऐसी संख्याएं जिनके फैक्टर नहीं बनते हैं तो आपको सूत्र इस्तेमाल करना है फोर ए प्लस में one plus one by two. और अगर यहां पे माइनस का निशान है तो दोस्तों ये बन जाएगा four A plus one minus one by two. और ये मल्टीपल का निशान है तो ये आप जानते हैं जो संख्या अंदर लिखी हुई है वही आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, और इसी प्रकार से हमने चौथी और पांचवी टाइप भी इसकी लिखी थी, सब टाइप x प्लस में रूट x माइनस में x प्लस में रूट x माइनस में इन्फिनिटी तक। तो अगर यहां पे देखो अल्टरनेट है, यहां पे यहां पे क्या मिलेगा, एक बार माइनस पहले मिलेगा, एक बार प्लस पहले मिलेगा। ठीक है, इस प्रकार से। तो देखिए ध्यान से, अगर यहां पे प्लस का निशान पहले आ रहा है तो आपको सूत्र लगाना है four A minus three minus one by two. और अगर यहां पे माइनस पहले आ रहा है, सॉरी यहां पे अगर प्लस पहले तो यहां पे प्लस का एक होगा, और अगर माइनस आ रहा है तो आएगा four A minus three minus one by two. कुछ नहीं करना, ये जो एक है ये रूट से बाहर है दोस्तों, इस चीज का ध्यान रखेंगे। X प्लस में रूट x प्लस में रूट x प्लस में रूट x ये लगातार जा रहा है अनंत तक और इसके फैक्टर नहीं बन सकते, तो आपको सूत्र लगाना है root four A plus one plus one by two. और अगर यहां पे माइनस का निशान है तो ये प्लस वन की जगह माइनस एक हो जाएगा। और यहां पे अगर अल्टरनेट सिंबल आ रहे हैं, पहले प्लस फिर माइनस फिर प्लस फिर माइनस, तो आपको सूत्र लगाना है four A minus three root के अंदर प्लस वन बार बाई टू। और यहां पे अगर पहले माइनस है तो ये प्लस वन है, किसका हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। और संख्याएं अगर मल्टीपल में है तो आपको पता है जो संख्या है वही आपका क्या हो जाएगी, आंसर हो जाएगी दोस्तों। बात आ गई समझ में? तो आइए जरा इस सवाल को अब सोल्व करते हैं। तो यहां पे root seven root seven root seven plus के अंदर है, तो कौन सा सूत्र लगेगा दोस्तों, ये वाला। तो लगा दीजिए, तो रखेंगे फोर ए, तो फोर ए का मतलब सात गुणा में चार, सात चौक अट्ठाईस और एक उनतीस, तो रूट के अंदर आएगा उनतीस प्लस में वन बाहर रहेगा बटे दो आ जाएगा। यही इस सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यहां पे दे रखा है root thirteen minus root thirteen minus root thirteen, तो माइनस का निशान है तो ये सूत्र अप्लाई करेंगे। तो देखो तेरह चौक बावन प्लस में एक तिरपन आएगा और ये बाहर माइनस का एक है, तो root fifty three माइनस वन बाई टू, ये इस सवाल का आंसर हो जाएगा। बात आ रही समझ में? जैसे यहां पे दिया गया है रूट इलेवन प्लस में रूट इलेवन प्लस में रूट इलेवन प्लस में रूट इलेवन दोस्तों, तो ये प्लस का निशान है, हमेशा फैक्टर ग्यारह के बढ़ नहीं सकते, तो कहां पे ये सूत्र इस्तेमाल करेंगे। तो एक की जगह ग्यारह, ग्यारह चौक चौवालीस और एक पैंतालीस, तो आएगा रूट पैंतालीस प्लस में एक बटे टू। अब इसको सोल्व भी कर सकते हैं, क्योंकि पैंतालीस का मतलब है दोस्तों नौ गुणा में पांच, पैंतालीस का मतलब होता है नौ गुणा में पांच, तो इसको ऐसे भी लिखा मिल सकता है रूट थ्री यानी तीन रूट पांच प्लस में वन बाई टू, ये ऐसे भी मिल सकता है आपको, ठीक है, ऑप्शन में ऐसे भी दिख सकता है। और ये आखिरी सवाल है नाइनटीन, तो ये माइनस का निशान है तो ये सूत्र इस्तेमाल करेंगे। उन्नीस चौक छिहत्तर और एक सत्तर, तो root seventeen seventy seven minus one by two इस सवाल का क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा दोस्तों। कुछ नहीं करना, अगर फैक्टर बनते हैं तो बड़े वाला फैक्टर आंसर होगा प्लस में, छोटे वाला आंसर होगा माइनस में। अगर फैक्टर नहीं बनते हैं तो श्रीधराचार्य के फॉर्मूले से इस सवालों को सोल्व कर देंगे, जरा नोट कीजिए, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लेंगे, आप नोट कर लेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। आइए दोस्तों कुछ सवाल लेते हैं और अपने जो टाइप है उसको और कंठस्थ करते हैं ताकि आपको और अच्छे समझ में आए चीजें, ठीक है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला सवाल दे रखा है रूट एक सौ बत्तीस प्लस में रूट एक सौ बत्तीस प्लस में रूट एक सौ बत्तीस प्लस में रूट एक सौ बत्तीस, और ये चला ही जा रहा है अनंत तक दोस्तों। तो मैंने आपको क्या बताया, सबसे पहले आप ये चेक कीजिए क्या एक सौ बत्तीस के फैक्टर बन सकते हैं क्या। तो आप कहेंगे सर ग्यारह गुणा में बारह एक सौ बत्तीस होता है, ग्यारह गुणा में बारह यानी एक सौ बत्तीस के जो फैक्टर बनेंगे ग्यारह गुणा में बारह बनेंगे, दो फैक्टर बनेंगे ग्यारह गुणा में बारह। ऐसे फैक्टर करने हैं जिनके बीच में एक का ही अंतर हो, एक से ज्यादा का अंतर नहीं चलेगा दोस्तों। हमने देखा कि यहां पे फैक्टर कितना बनेगा, ग्यारह गुणा में बारह, दो फैक्टर बनेंगे ग्यारह और बारह। अब यहां पे प्लस का निशान है दोस्तों, तो प्लस में हमेशा क्या आएगा, ग्रेटर फैक्टर आपका आंसर होगा। तो बड़ा कौन सा यहां पे बारह, तो इस सवाल का आंसर क्या आ जाएगा टू ट्वेल्व। कोई प्रॉब्लम, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहां पे है रूट छप्पन माइनस रूट छप्पन माइनस रूट छप्पन, तो छप्पन के फैक्टर करें तो सात गुणा में आठ बराबर छप्पन होता है, और सात और आठ छप्पन के ऐसे फैक्टर हैं जिनके बीच में अंतर भी कितने का है, एक का है दोस्तों। लेकिन यहां पे माइनस का निशान है तो आंसर क्या आएगा, जो छोटा फैक्टर है वो सात इस सवाल का आंसर होगा, ठीक है, कुछ करना ही नहीं है। अब यहां पे बात आती है कि भाई सत्रह है, रूट सत्रह प्लस में रूट सत्रह प्लस में रूट सत्रह, सत्रह के तो ऐसे फैक्टर बन ही नहीं सकते जिनके बीच में एक का अंतर हो। तो यहां पे क्या करेंगे, हम फॉर्मूला अपलाएंगे। तो फॉर्मूला क्या बताया दोस्तों, फोर ए प्लस में one plus one by two. ये प्लस वन कब है, जब यहां पे हर बार प्लस का साइन है। तो रख दीजिए एक की जगह सत्रह, तो सत्रह चौक अड़सठ प्लस में एक उनहत्तर, तो रूट सिक्सटी नाइन प्लस में वन बाई टू इस सवाल का आंसर हो जाएगा।
यहाँ पे 31 minus thirty one minus thirty one root thirty one इस प्रकार से चला जा रहा है। तो यहाँ पे 31 के भी ऐसे फैक्टर नहीं बन सकते जिनके बीच में एक का अंतर हो। तो यहाँ पे क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे सूत्र लगाएंगे माइनस वाला कि फोर ए प्लस में one minus one by two. तो 31 गुणा में चार करेंगे तो चार एकम चार, चार तीन बारह, एक सौ चौबीस। एक सौ चौबीस प्लस में एक बराबर कितना आएगा दोस्तों, 125। इसको सोल्व करेंगे तो 125 माइनस वन बाई टू आएगा। अब आपको पता है 125 को हम लिख सकते हैं 25 गुणा में 5, यस और नो, और इसको सोल्व करेंगे तो पांच रूट पांच आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो एक्चुअल में सवाल का जो आंसर आएगा ये आएगा फाइव रूट फाइव, पांच रूट पांच माइनस वन बाई टू, ये इस सवाल का आंसर बनेगा। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार यहां पे सात है। अब यहां पे सवाल थोड़ा अलग टाइप का है। सात प्लस यानी रूट सात प्लस में root seven minus root seven plus में root seven minus root seven, यानी एक बार प्लस है एक बार माइनस है। तो मैंने आपको क्या बताया, यहां पे सूत्र कौन सा लगेगा दोस्तों, four A minus three by two, और यहां पे साइन किसका आएगा, एक आएगा। यहां पे साइन किसका आएगा, पहले देखो यहां पे प्लस है तो ये प्लस एक आएगा, अगर यहां पे पहले माइनस होता तो ये माइनस के एक होता। रख दीजिए, कुछ करना ही नहीं है। एक की जगह सात रखेंगे, सात चौक अट्ठाईस, अट्ठाईस माइनस तीन कितना बनेगा, पच्चीस। देखो सात गुणा में चार अट्ठाईस आएगा, अट्ठाईस में तीन घटाएंगे पच्चीस, तो रूट पच्चीस का मान कितना आएगा, पांच आएगा। पांच में एक जोड़ेंगे छह, छह को भाग देंगे दो से तो कितना आंसर आएगा, तीन। तो इस सवाल का आंसर कितना आएगा दोस्तों, थ्री आ जाएगा। ठीक है, आशा करता हूं आपको चीजें समझ में आ रही होंगी दोस्तों। अब ये सवाल है, ये तो मल्टीपल में है, नौ गुणा में नौ गुणा में नौ गुणा में नौ, मल्टीपल में जा रहा है अनंत तक। तो मैंने आपको बताया जो संख्या यहां पे लिखी हुई है वही आपका क्या हो जाएगी, आंसर हो जाएगी। ठीक है, जैसे यहां पे 19 into root nineteen into root nineteen लगातार अनंत तक जा रहा है तो आंसर क्या जाएगा, उन्नीस ही आंसर आ जाएगा। जो संख्या लिखी हुई है मल्टीपल में है, अनंत तक जा रहा है, रूट के अंदर है, तो जो संख्या अंदर लिखी हुई है वही आपका आंसर होगी। ठीक है, और ये हमने शुरुआत में आपको साबित भी करके दिखा दिया है। यहां पे देखें तो रूट सेवन प्लस में रूट सेवन प्लस में रूट सेवन प्लस में रूट सेवन है, ये अनंत तक जा रहा है दोस्तों, और सात के ऐसे फैक्टर नहीं बन सकते जिनके बीच में एक का अंतर हो। तो सूत्र कौन सा लगाएंगे दोस्तों, ये सूत्र बार बार इसलिए लिख रहा हूं ताकि आपको याद हो जाए। तो फोर ए प्लस में one plus one by two, तो एक की जगह सात रखेंगे, सात चौक अट्ठाईस और एक उनतीस, तो सवाल का आंसर आएगा रूट ट्वेंटी नाइन प्लस में वन बाई टू, ये इस सवाल का आंसर होगा। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार यहाँ पे 11 माइनस रूट ग्यारह माइनस रूट ग्यारह माइनस रूट ग्यारह दे रखा है, अनंत तक है, माइनस का निशान है, तो यहाँ पे सूत्र लगेगा Four a plus one minus one by two. तो ग्यारह रखेंगे एक की जगह, ग्यारह चौक चौवालीस और एक पैंतालीस। अब पैंतालीस को क्या लिख सकते हैं दोस्तों, नौ पंजे, देखो इसका जो आंसर आएगा root forty five minus one by two आएगा। अब पैंतालीस का मतलब क्या है, नौ गुणा में पांच, तो नौ का मतलब तीन, तो आएगा three root five minus one by two, three root five minus one by two इस सवाल का आंसर आएगा। और आखिरी सवाल है ग्यारह माइनस रूट ग्यारह प्लस में रूट ग्यारह माइनस में रूट ग्यारह प्लस में एक बार प्लस माइनस प्लस माइनस ग्यारह चला हुआ है, लेकिन यहाँ पे पहले साइन किसका है दोस्तों, माइनस का, तो माइनस का निशान है और साइन अल्टरनेट चल रहे हैं प्लस माइनस, तो आपको सूत्र लगाना है four a minus three minus one by two, ये सूत्र अप्लाई करेंगे तो आएगा ग्यारह चौक चौवालीस माइनस तीन, चौवालीस में तीन घटाएंगे इकतालीस, रूट इकतालीस माइनस वन बाई टू इस सवाल का आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है भाई, तो इस प्रकार से हम इन सवालों को सोल्व करेंगे। तो यहाँ पे टाइप फर्स्ट और टाइप सेकंड हमारी कंप्लीट होती है, बाकी की टाइप हम अगले पार्ट में डिस्कस करेंगे दोस्तों। तो अगर आपको समझ में आया है, पढ़ाया हुआ अच्छा लगा है, आपके दिमाग में कोई कुछ घुसा है यहाँ से भी हाँ मेरे को मैथ आएगा, मैं कर सकता हूँ, तो आप इस batch में एडमिशन लीजिए एक सितंबर से पहले पहले। एडमिशन लेने के लिए आपको जो नीचे नंबर दिख रहा है कोने में nine four six eight one six four seven four two, इस नंबर पर PHONE PAY या गूगल पे से अपनी पेमेंट नौ सौ निन्यानवे रुपये आपको पे करनी है और पेमेंट का स्क्रीनशॉट हमें इसी नंबर पर nine four six eight one six four seven four two पर सेंड कर देना है। हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड करेंगे। डेमो क्लासेस पब्लिक रहेंगी, सबको मिलेंगी। एक सितंबर तक सबको क्लास मिलेंगी। एक सितंबर के बाद क्लास उसी को मिलेगी जिसने पैसे दे रखे हैं। कई बच्चे कहेंगे सर आप अधूरा छोड़ देते हो, अधूरा नहीं छोड़ते, आपको क्लासेस पब्लिक नहीं मिल पाती क्योंकि आपने पैसे नहीं दे रखे। इसलिए पूरा मैथ अगर आपको पढ़ना है, पूरी REASONING आपको पढ़नी है, तो batch आपको ज्वाइन करना पड़ेगा, ग्रुप में आना पड़ेगा। और जैसे हमारा ये टॉपिक खत्म होगा, इसकी PDF आपको हम व्हाट्सएप ग्रुप में प्रोवाइड करवा देते हैं। टॉपिक वीडियो देखिए, कंसेप्ट क्लियर कीजिए, PDF से प्रैक्टिस कीजिए। कोई सवाल नहीं आता है तो व्हाट्सएप पर सेंड कीजिए, हम डाउट वीडियोस की बना देंगे दोस्तों। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद।